Hello friends, welcome to Samina classes. Friends, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं B H D E one zero one का जो question Paper का पैटर्न है वो किस तरीके का होने वाला है 2020 में। और इस वीडियो के अंदर हम ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर आप लोगों को अपने B H D one zero one में अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं तो उसके लिए आपको कहाँ से प्रिपेयर करना होगा। ठीक है, ये सभी डिटेल्स हम आज की आज की इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो का एंड तक देखिएगा बिना स्किप करें। तो फ्रेंड्स, ये है आपका दिसंबर 2019 का question Paper और इसी की हेल्प से हम इस question Paper का पैटर्न देखेंगे। तो इस पेपर को सॉल्व करने के लिए आपको तीन घंटे की टाइम लिमिट दी जाती है और ये जो question Paper है ये आपका हंड्रेड मार्क्स का आता है। ठीक है, पेपर की स्टार्टिंग में एक नोट दिया हुआ होता है और इस वाले नोट को बिना पढ़े आप अपना एग्ज़ाम स्टार्ट मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पे दे रखा होता है कि आपको इस वाले question Paper में कितने प्रश्न को अटैम्प्ट करना है, मतलब कितने क्वेश्चंस को आपको अटैम्प्ट करना है और कौन सा क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे कंपलसरी है। ठीक है, तो जैसे कि यहाँ पे भी दे रखा है कि आपको यहाँ पे दस क्वेश्चंस दिए गए हैं और उनमें से सिर्फ और सिर्फ आपको पाँच क्वेश्चंस के आंसर को देना है और पहला प्रश्न जो है इसमें वो कंपलसरी है। ठीक है, तो अब हम लोग देखेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपसे इसमें पूछे जा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन से और क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन। यहाँ पे दे रखा है निम्नलिखित गद्यांशों में से किन्हीं तीन के प्रसंग सहित व्याख्या कीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको पांच क्वेश्चंस गिवन है और उनमें से किन्हीं तीन का आंसर आपको देना है और एक क्वेश्चन जो है वो आपका बारह मार्क्स का है, तो आप यहाँ से अपने थर्टी सिक्स मार्क्स तक स्कोर कर सकते हैं। तो इनमें से आपकी मर्जी है कि आप कौन सा गद्यांश इसमें से अटैम्प्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ तीन का आंसर देना है। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे ये इस तरीके के पांच गद्यांश आपसे पूछे गए हैं और इनमें से किसी भी आप क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं और हर एक क्वेश्चन जो है वो आपका ट्वेल्व मार्क्स का है। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ तीन क्वेश्चन का आपको यहाँ पे आंसर देना है। तो अब हम देख लेते हैं कि अपना अगला क्वेश्चन क्या है। Question number second, question number second पे है भारतेंदु युग में हिंदी गद्य के विकास का संक्षिप्त परिचय दीजिए। और ये जो क्वेश्चंस हैं आपके टू से लेके टेन तक के, ये आपसे सिक्सटीन मार्क्स में पूछे जा रहे हैं और इन वाले क्वेश्चन में से टू से लेके टेन तक के जो क्वेश्चंस हैं उनमें से सिर्फ और सिर्फ आपको चार क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं। टोटल आपको इस पेपर में सिर्फ और सिर्फ फाइव क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना है। तो क्वेश्चन नंबर वन जो है वो आपका कंपलसरी है और इन वाले क्वेश्चंस में से आपको सिर्फ और सिर्फ चार क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, शरणदाता कहानी की कथा वस्तु का मूल्यांकन कीजिए। ये क्वेश्चन भी आपका सिक्सटीन मार्क्स का है। तो अगर आप इस वाले क्वेश्चन को अटैम्प्ट करते हैं तो आप लोग यहाँ से सिक्सटीन मार्क्स तक स्कोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फोर पे है आपका उपन्यास के प्रमुख तत्वों का विवेचन कीजिए और विकास पर एक छोटा सा निबंध लिखिए।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर फाइव और यहाँ पर बोल रखा है प्रतिपाद्य की दृष्टि से निर्मला उपन्यास की समीक्षा कीजिए। और ये क्वेश्चन जो है ये भी आपका सिक्सटीन मार्क्स में पूछा गया है। तो ये जो भी क्वेश्चंस आप यहाँ पे अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं इन वाले क्वेश्चन की भी आपको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के question Paper आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एग्जाम में बेटर मार्क्स स्कोर कराने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर सेवन और यहाँ पर बोला गया है पटकथा क्या होती है, पटकथा की दृष्टि से घीसा की विशेषताएं बताइए। ये क्वेश्चन भी आपका सिक्सटीन मार्क्स का है। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपके सिक्सटीन मार्क्स के हैं, आप लोग देख सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है यहाँ पे आपका question number ten. Question number ten पे है आपका किन्हीं दो पर टिप्पणियाँ लिखिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको फोर टॉपिक्स गिवन होंगे और उनमें से किन्हीं दो पर आपको टिप्पणियाँ लिखनी है, मतलब उसको एक्सप्लेन करना है, ठीक है, उनके ऊपर शॉर्ट नोट लिखना है। और जो आपका एक क्वेश्चन है वो एट मार्क्स का होगा, तो दो क्वेश्चन अगर आप अटैम्प्ट करेंगे तो यहाँ से भी आप लोग अपने सिक्सटीन मार्क्स तक स्कोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो था आपका question Paper का पैटर्न 2020 के लिए और ये आपका दिसंबर 2019 का question Paper है। और अब हम बात करते हैं कि आपको अगर एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं तो उसके लिए आप कहाँ से प्रिपेयर करोगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है IGNOU में अगर अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं तो वो है IGNOU की बुक्स, ठीक है। IGNOU की बुक्स में जो क्वेश्चंस दे रखे होते हैं वो अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ते हो या अपने आप चैप्टर्स अच्छे तरीके से क्लियर करते हो तो आप काफ़ी अच्छे मार्क्स तक स्कोर कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोगों के पास इतना स्टडी मटेरियल पढ़ने का टाइम नहीं है तो आप लोग अपने प्रीवियस ईयर के question Paper को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हो और प्रीवियस ईयर के question Paper से ही ज़्यादातर आपके क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम में, क्योंकि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं उनके अंदर, ठीक है। तो अभी जैसे आपके पास टाइम नहीं है तो आप लोग अपने प्रीवियस ईयर के question Paper कर लीजिए और जो bhde 101 के जो सॉल्व question Paper हैं वो आपको WhatsApp पे मिल जाएंगे। तो WhatsApp नंबर मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो आप लोग सर से कांटेक्ट कर कर उन question Paper को भी परचेस कर सकते हैं। Solve question Paper आप five year back question Paper को परचेस करके उनकी अच्छे तरीके से अगर प्रैक्टिस कर लोगे तो आप काफ़ी अच्छे मार्क्स तक स्कोर कर सकते हैं। और अगर आप लोगों के पास IGNOU की बुक्स हैं तो आप लोग अपने इन question Paper को IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं और अपने आंसर खुद भी फाइंड आउट कर सकते हैं, तो वो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के लिए। तो वो क्वेश्चंस अगर आप अपने फाइंड आउट करके उन्हें लर्न करते हो या उनकी प्रैक्टिस करते हो तो आप काफ़ी अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आपका question Paper का पैटर्न और इस तरीके से आपको अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा। अगर आप इसी तरीके की Videos देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। साइड में एक बेल आइकन होगी उसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरीके की Videos की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। Thank you for watching this video.